हेलो बच्चो यह कहानी है एक लालची कुत्ते की एक गाउं में एक लालची कुत्ता रहता था वह गाउं में घूम घूम कर खाने की तलास करता था वह इतना लालची था कि उसे जितना भी खाने के लिए मिलता उसे कम ही लगता था गाउं के दूसरे कुत्तों के साथ पहले उसकी अच्छी दोस्ती थी लेकिन उसकी इस आदत की वजह से सभी उससे दूर रहने लगे लेकिन उसे कोई फरक नहीं पड़ा उसे सिर्फ अपने भोजन से मतलब था कोई ना कोई आते जाते उसे खाने के लिए कुछ ना कुछ दे ही देता था उसे जो खाने को मिलता उसे वो अकेले ही चट कर जाता एक दिन उसे कहीं से एक हड़ी मिल गई हड़ी को देखकर उसकी खुसी का ठिकाना ना रहा उसने सोजा कि इसका आनंद तो अकेले ही लेना चाहिए यह सोचकर वो गाउं से जंगल की और जाने लगा रास्ते में वहपूल के उपर से नदी पार क जर आ रहा है उसे लगा कि नीचे भी कोई कुटा है जिसके पास एक और हड़ी है उसने सोचा कि क्यों ना उसकी भी हड़ी च्छिन लू तो मेरे पास दो हड़ीयां हो जाएंगी फिर मैं एक साथ दोनों हड़ीयों को मज़े से खा सकूँगा ऐसा सोचकर वह जैसे ही पान करती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए लालच करने से हमारा ही नुक्सान होता है